ओम चांती, मन को कंट्रोल करना हमारी एक बहुत ही स्रेश्टिस्थिदी है, संचार में पहले हम सुनते थे, जो मनुसपने मन को कंट्रोल कर लेता है, वो तो हवा को भी रोकने में समर्थ हो जाता है, बाबा ने भी कहा है, हम सेकिन में फुली स्टोप लगाने की प्रेक्टिस करें, तो अंत में हम कर्मतीत हो जाएंगे, हम इसके निरंत्वर प्रेक्टिस करें, मैं स्वराज जधिकारी हूँ, मास्टर सर्फ सक्तिवान हूँ, इस स्वमान की स्ट पर वैठ जाएं, और जस्ट ये गुट फेलिंग करें, कि मैं मन की मालिक हूँ, तो मन हमारे आदेश का पालन करने लगेगा, आकिर इस मन को हमें ठेक दिशा में तो लाना ही है, तो हम प्रेक्टिस करते रहें, इसकी रूची व्यर्थ की ओर नहो, व्यर्थ में मन बहुत भागता है, बहुत वटतता है, व्यर्थ में रूची, व्यर्थ सोचने की आदत, इडरुदर की तरसनाई और इच्छाएं, देधारियों के प्रती लगाव, संसार से बहुत कुछ पाना, मनुस्यों से बहुत कुछ कामनाएं, विसेवासनाएं, ये मनुस के मन को बटकाती हैं, ज़्यादा बटकाया है व ठोड़ते चलेंगे, ये मन स्वत ही धीवी गती से चलेगा, और दूसरी प्रैक्टिस करें, बिगेटिव को पोजिटिव में बदलने की, कोई ऐसी चिंता वाली बात हमारे सामने आ जाती है, तो मन उस बहुत बिगेटिव सोचने लगता है, पता नहीं क्या होगा, कहीं य अज़्रवा यही सोचें, स्वयम भरवान मेरे साथ है, मेरा स्रेश भाग भी मेरे साथ है, मेरे पुन्यकरम भी मेरे साथ है, और मैं स्वयम भी बहुत महान हूँ, तो मेरे साथ तो सब कुछ अच्छा ही होगा, ऐसे संकल्कों से, अपने निगेटिव को पोजिटिव में बदल पे चले और मन की स्पेड हमारी धीमी होती चले जितनी संकल्कों की स्पेड हमारी सत्युग में थी आठ दस थोट्स पर मिनट वैक्सी स्पेड यदि नैचुरल रूप से हमारी रहने लगे तो सेकिंड में फुली स्टोक लगाना अती सरल हो जाएगा और इसे स्पेड को डाउन करने के लिए हमें तीन चार प्रेक्टिस करनी पड़ेंगी उनमें पहली प्रेक्टिस है स्वामान की दूसरी practice है सरीरी होने की, तीसरी practice है आत्मिक द्रस्ती की, और चोथी practice है हम एक विशेश महानलक्स को जीवन में साथ लेकर चलें, एक विशेश पुरसार्थ में सदा लगे रहें, तो निगेटिव संकल्प स्वत ही समाथ होते रहेंगे, स्वामान की कोई न कोई प्रैक्ट तो अनेक व्यात संकल्प स्वत्य ही बंद रहेंगे, जैसे जैसे बीच बीच में हम ऐसरीरी होने का अभ्यास करेंगे, मैं आत्मा अलग, यह देह बिल्कुल अलग, वैसे वैसे संकल्पों की स्पेड डाउन होती चली जाएगी, हम यह निरंतर साधना करें, क्योंकि मन को साधनाओं के संभव नहीं होगा, और मन को साधे बिना, हम सेटेंद में फुली स्टोप नहीं लगा सकेंगे, और सेटेंद में फुली स्टोप लगाने वालों के पास ही, अत्य अधीक साइलेंस अवर होती है, और यह साइलेंस पावर आगे चल कर, बहुत काम आएगी, उनने पता चलेगा उनके पास कितनी सक्तियां हैं, जब प्रकरती भी उनका आदेश मानेगी, जब उन्हें ऐसा लगेगा कि विनास की घटनाओं को भी वो अपनी चानुसार दिशा दे सकते हैं, तो आजिए हम मन की स्पीड को स्लोडाउन करें, और एक सेकेंड में फुलिस चोप लगाकर परमधाम में बाबा की साथ इस्थित हो जाया करें, तो आज सारा दिन अभ्यास करेंगे, मैं मास्तर सर्व शक्तिवान हूं, और स्वरा जधिकारी हूं, मैं इस दहे से न्यारी हूं आत्मा, अपने तेजस्वी स्वरूप को देखते हुए, चलेंगे दाम की ओर, और बैट जाएंगे बाबा की वाइब्रेसंस में, फिर सेकिंड में अभ्यास करेंगे, बस मैं उपर हूं बाबा के साथ, बाबा के अलावा मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, तो इससे मन पर बहुत अच्छा कंट्रोल होता जाएगा, ओम चंती